आत्मा की खोज, अनंत शक्ति, आनंद और शांति, ईश्वरीय भक्ति के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल से। आपका अपना चैनल गुरु अशोक तिवारी, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम। श्री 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 गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, तो जब इस प्रकार से व्यास मुनि ने धर्मराज को हिमालय पर्वत की जो मुंजवान नाम की पर्वत श्रेणी है, उस पर्वत श्रेणी के ऊपर से स्वर्ण भंडार लाने का जब आदेश दिया, तो तब महाराज युधिष्ठिर अपने सभी इष्ट मित्रों को तथा अपने भाइयों को एवं उपस्थित जो मुनिगणों का समुदाय था उसको साथ में लेकर हिमालय पर्वत की जो मुंजवान नाम की पर्वत श्रेणी है, वहाँ पर उस स्वर्ण भंडार को ले जाने के लिए तैयार हो गए। भीमसेन ने उस अतुलित खजाने को लाने के लिए एक लाख हाथी, एक लाख रथ, एक लाख छकड़े और एक लाख हथनियां तथा हजारों गधे, खच्चर तथा भैंसों की व्यवस्था की। अब मनुष्यों का तो कोई शुमार नहीं है कि कितने सारे मनुष्य उस खजाने को लेने के लिए गए थे, कोई गिनती नहीं है उनकी। उस मुंजवान नाम की पर्वत श्रेणी पर पहुंचकर महाराज धर्मराज ने अपने भाइयों तथा मुनियों के साथ में उस अथाह स्वर्ण भंडार को एकत्रित कर सभी लाए गए वाहनों के ऊपर उसको लाद दिया और धीरे-धीरे यात्रा करते हुए वापस अपने हस्तिनापुर को आ गए। जब हस्तिनापुर वासियों ने उस अथाह स्वर्ण भंडार को देखा तो संपूर्ण राज्य में खुशी की लहर छा गई। कुरुक्षेत्र के मैदान में जो महाभारत नाम का युद्ध लड़ा गया था, यह युद्ध इतना विनाशकारी था कि इस युद्ध में विश्व के जितने भी महानतम योद्धा थे, वे अधिकांशतः योद्धा वीर गति को प्राप्त हो गए थे। संपूर्ण विश्व वीरों से शून्य हो गया था। सभी दुनिया की जो अर्थव्यवस्था थी वह डगमगा गई थी।
महाराज युधिष्ठिर ने इस स्वर्ण राशि को प्राप्त करके अनेकों अश्वमेध यज्ञ तो किए ही, लेकिन साथ में इस स्वर्ण राशि को देश और दुनिया के हित में भी लगाया। अनेक अनेक प्रकार के जन उपयोगी कार्य किए। महाराज धर्मराज यदि व्यास मुनि के आदेशानुसार उस मुंजमान नाम के पर्वत से यह स्वर्ण राशि प्राप्त नहीं करते तो आज भी हमारा देश बहुत ही पिछड़ा हुआ होता। महाराज धर्मराज ने उस स्वर्ण राशि को प्राप्त करके विश्व विकास के कार्य किए हैं। बंधुओं, आज के लिए बस इतना ही। शेष अगले भाग में नए विषय के साथ में आपकी सेवा में उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।